नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar, मैं हूं करिश्मा सिंह। 23 मार्च का दिन तो आप सबको याद होगा क्योंकि उस दिन सुबह से ही सदन से सड़क तक संग्राम होते रहा। आपको बता दें कि पुलिस विधेयक के विरुद्ध में सत्ता पक्ष और पक्ष के बीच पूरे दिन नोकझोंक होती ही रही। वहीं इसी बीच सदन की कार्रवाई को भी कई बार स्थगित कर दिया गया, लेकिन पक्ष विपक्ष की जिद ने ऐसी स्थिति पैदा कर दी थी उस दिन कि जिससे सदन शर्मसार हो गया। आपको बता दें कि पुलिस विधेयक को पास करने को लेकर कई विधायकों की पिटाई भी हुई। आपको बता दें कि बिहार विधानसभा के बजट सत्र के दौरान विधायकों की पिटाई का मामला एक बार फिर से तूल पकड़ने लगा है। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने इसको लेकर राज्यपाल फागू चौहान के पास पत्र लिखा है और उन्होंने राज्यपाल फागू चौहान से मांग की है कि जो भी पुलिस और अधिकारी विधायकों की पिटाई की थी उन पर जल्द से जल्द कार्रवाई की जाए। पत्र में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने क्या कुछ लिखा है आपको हम बताते हैं। तेजस्वी यादव ने पत्र में लिखा है कि जैसा कि आपको विदित होगा, बीते दिनों बिहार विशेष सशस्त्र पुलिस विधेयक 2021 को सदन की मर्यादा और नियमावली के विरुद्ध प्रायोजिक शोरगुल के मध्य पास कराया गया। महामहिम जनभावना के अनुरूप सदन के माननीय विधायकगण द्वारा शांतिपूर्ण तरीके से विरोध मुख्यमंत्री और उनके सिपाही सलाहकारों को नागवर गुजरा और उनके इशारे पर सदन के अंदर पुलिस प्रशासन द्वारा बर्बर तरीके से हिंसक कार्रवाई की गई। संविधान के मूल्यों के लिए शांतिपूर्ण प्रदर्शन कर रहे विधायकों पर पुलिसिया हिंसा इस तथ्य को द्योतक है कि विशेष पुलिस मत को विशेष अधिकार प्रदान करना कितना घातक और खतरनाक हो सकता है। महामहिम 23 मार्च यानी बिहार दिवस के ठीक अगले दिन विधानसभा के अंदर मुख्यमंत्री जी के इशारे इशारे के अनुरूप जिस तरह की आपराधिक घटनाओं को अंजाम दिया गया, उससे विधानसभा की गौरवशाली परंपरा लहूलुहान हुई है। विपक्षी दलों के सभी माननीय सदस्यों पर मुख्यमंत्री सह गृह मंत्री की आज्ञा से हिंसक और अधिक बल प्रयोग में कई माननीय सदस्य गंभीर रूप से घायल हुए हैं और पीएमसीएच सहित अन्य अस्पतालों में इलाजरत करवा रहे हैं। इसमें से मखदूमपुर माननीय विधायक सतीश कुमार के सिर में इतनी गंभीर चोट आई है कि वो पीएमसीएच के आईसीयू वार्ड में जीवन और मृत्यु के बीच संघर्ष करते हुए जूझ रहे हैं। महिला विधायकों के साथ जिस तरीके का व्यवहार किया गया, आपके समक्ष वर्णन भी नहीं किया जा सकता है। महामहिम 23 मार्च की इस बर्बर हिंसा में सदन के अंदर बाहर से आगे पुलिस बल अराजक गुंडे मवाली की तरह व्यवहार कर रहे थे। आखिर किसके इशारे पर महिला विधायकों को घसीटा जा रहा था, किसके इशारे पर उनके बाल को खींचे जा रहे थे और उनकी साड़ियां खोली जा रही थी।
महामहिम में लोकतंत्र के चीरहरण का ऐसा मंजर जिससे बिहारी मानस आहत हुआ है। महामहिम राज्य के अलग अलग हिस्सों से सुनकर आए ये माननीय विधायकगण करीबी लोगों की आकांक्षाओं और सरोकारों का प्रतिनिधित्व करते हैं। इस पर हुआ यह अमानवीय बर्बर हिंसा मूलतः लोकतंत्र की नवी पर हमला है। महामहिम आप संविधान के संरक्षण है, अतः हम आपसे यह गुहार लगाते हैं कि आप इस अलोकतांत्रिक और निरंकुश सरकार की बर्खास्तगी की सिफारिश करते हुए दोषी अधिकारियों पर कार्रवाई करें। महामहिम आपके अवलोकनार्थ इस बर्बर हिंसा और जानलेवा हमले की सीडी संलग्न है। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने बिहार विधानसभा में विधायकों की पिटाई को लेकर राज्यपाल फागू चौहान को पत्र लिखा है और उनसे मांग की है कि जल्द से जल्द पुलिस अधिकारियों पर कार्रवाई किया जाए। ऐसी ही तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहे Live Bihar. धन्यवाद। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो जल्द ही सब्सक्राइब कर ले और Facebook पर लाइक करना न भूलें।
Live Bihar यूट्यूब पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।